नमस्कार दोस्तों, हम जो जीवन जी रहे हैं, उसमें नरक की कलपना करना हमारे लिए बहुत दुखो थे नरक का नाम सुनते ही लोगों के रॉंक्टे खड़े हो जाते हैं मनुस्य के अच्छे और बुरे करमों के हिसाब से उन्हें अलग-लग लोगों में जाना पड़ता है पर उन सब मैंसे सबसे बयानक और डरावना कोई लोग है तो वो है नरक नरक में पापियों को सजाए दी जाती है उसके बाद उस प्राणी के करमों के हिसाब से उसे दूसरी योनी में पेश दिया जाता है आज हम इस वीडियो के मादिम से जानेंगे नरक में दी जाने वाली कुछ सजाए ग्यान वी तरतन चैनल में आप लोगा स्वागत है, सनातन धर्म के अनुशार, धर्म देवता, कुल देवता, पित्रों का अपमान करने वाला मनुश्य नरक में जाता है, पापी मनुश्य अपने जीते-जीतों सजाय बोगता ही है, पर मुरित्यों के पसात, नरक में भी सजा में डाला जाता है और सापों की खाई में छोड़ा जाता है जहां पर बाकी साफ उसे कारते है जब तक कि वो बेहोस्त ना हो जाए यह नर्क की पहली सजा जो मनुष्य अपने खुशी के लिए किसी और को मारता हो या अपने माबाप की सिवा नहीं करता हो तो उसे कुम्भी पाकम नाम की सजा दी जाती है जिसमें प्राणी को तेल के बड़े बरतन में डाला जाता है साथे उसको तला जाता है यह है नर्क लोग की दूसरी सजा जो मनुष्य अपने करतोय का सही से पालन नहीं करता हो या रिश्वत लेता हो उसे असित पत्रम नाम की सजा दी जाती जिसमें यम्दूत तेज हत्यार तलवार जैसे चाबुक से उस प्राणी को तब तक मारता है जब तक कि वो बेहोस्त ना हो जाए ये है नर्क की तीसरी सजा जो मनुष्यों छोटे जीव या जानुरों को पाल कर बढ़ा करता हो फिर उन्हें मार कर खा जाता हो और ऐसा ही वैवार और दूसरे मनुष्यों के साथ भी करता हो उसे नर्क में तेज सूई या बाले से मारा जाता है और तेज तलवार से चीला भी जाता है ये नर्क की चौ मना दिया जाता है जिसमें लाकों कीड़ों के बीच में छोड़ दिया जाता है पापी कीड़ा दूसरे कीड़ों को खा कर पलता है फिर दूसरे कीड़े उसी पापी कीड़े को खा कर समाप्त कर देते हैं यह है नर्क की पांचवी सजा नर्क लोग में दी जाने वाली यह सब मुख की सजाय है अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करे ज़्यादा से ज़्यादा सेर करे और साथ मैं चैनल को सस्क्राइब जरूर करे